हेलो दोस्तों, yash Tv पर आप सभी का मैं दिल से स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं सौ रुपये से लेकर दो सौ रुपये की रेंज वाले stocks की लिस्ट, जो अभी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहे हैं और यहां पर Short term में हमें एक अच्छी रैली देखने मिल सकती है इन सभी stocks में। सो दोस्तों, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग शेयर्स के बारे में आपको इस वीडियो से जानकारी मिलेगी। और दोस्तों, अगर आपने मेरा ये वाला वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो ज़रूर जाकर आपको देखना चाहिए। शेयर मार्केट में हम अपना लॉस कैसे अवॉइड कर सकते हैं और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें शेयर बाजार में नहीं करनी चाहिए, सब कुछ एकदम डिटेल में मैंने समझाया है। ये वीडियो आपके लिए बहुत काम का हो सकता है और इसमें आपको बहुत सारी नई चीज़ें सीखने मिल सकती है। तो वीडियो ज़रूर जाकर चेकआउट कीजिए। और अभी आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो, वहाँ पर मैं शॉर्ट एंड सिंपल वीडियोस में बहुत सारी इंफॉर्मेटिव कंटेंट आपके लिए लेकर आते रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, डिस्क्लेमर को पढ़ते हुए सीधे बढ़ते हैं हमारे आज के टॉपिक पर। तो हमारी लिस्ट में सबसे पहला स्टॉक है स्टार पेपर मिल्स लिमिटेड। ये गोयनका ग्रुप की पेपर मिल कंपनी है जो industrial paper, packaging and printing paper की मैन्युफैक्चरिंग करती है। इनका सहारनपुर यूपी में इकलौता मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है, जहां पर ये एनुअली 75,000 टन्स की मैन्युफैक्चरिंग करती है। तो कंपनी की क्लाइंट लिस्ट में Century Laminating, Green Ply, H U L and I T C जैसे बड़े दिग्गज प्लेयर्स ये शामिल है, जो इनको रिपीटेड ऑर्डर्स प्रोवाइड करते हैं। तो दिसंबर क्वार्टर में कंपनी ने 93 करोड़ रुपीस का रेवेन्यू जनरेट किया था और उसके ऊपर कंपनी ने 7.2 करोड़ रुपीस का नेट प्रॉफिट ये रिकॉर्ड किया है। तो स्टॉक ये चल रहा है 20 के पी रेशो पर, जो कि इसके वैल्यूएशन को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव बना देता है। और मैं आपको फरवरी एंड से बताते आया हूँ कि सारे पेपर stocks जो है ये अच्छा रनअप दिखा सकते हैं, चाहे वो रुचिरा पेपर हो, जेके पेपर हो या फिर स्टार पेपर मिल्स हो, क्योंकि ये सारे ही काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहे थे। और अभी आप इनका दो महीनों के बाद में रिजल्ट देख सकते हो, सारे के सारे जो है ये 20 से 25% अप चल रहे हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर लॉजिक एकदम सिंपल है। इंटरनेशनल मार्केट में पेपर की प्राइसेस जो है ये ऑल टाइम हाई पर चल रही है और हमारे पास पिछले दो सालों की पेपर की इन्वेंटरी पड़ी है, जो कंपनीज आगे चलकर धीरे-धीरे करके ये खाली करती जा रही है। और, और इसी वजह से सारे के सारे जो पेपर stocks है उनमें हमें आगे चलकर आने वाले दो तीन क्वार्टर्स में एक अच्छी अपस्विंग देखने मिल सकती है। तो स्टार पेपर मिल्स को आप ज़रूर अपनी वॉच लिस्ट में रखिए। अभी ये स्टॉक वन सिक्सटी नाइन रुपीज़ पर ट्रेड कर रहा है, लेकिन यहाँ पर हमें आगे चलकर ईजीली 180 से 190 रुपये के लेवल्स भी देखने मिल सकते हैं। हमारी लिस्ट में अगला स्टॉक है Motherson Sumi Wiring India Limited. तो ये मदरसन ग्रुप की कंपनी है जो वायरिंग हार्नेस सॉल्यूशंस प्रोवाइड करती है to the OEM manufacturing companies. तो ये सेगमेंट में ये company one of the strongest and fastest growing company है। मदरसन के ब्रांड इमेज का इनको काफ़ी ज़बरदस्त बेनिफिट मिल रहा है और यहाँ पर आगे चलकर कंपनी को आगे ऑर्डर्स भी मिल सकते हैं ड्यू टू मदरसन ग्रुप, क्योंकि मदरसन जो है ये ऑटोमोटिव इंडस्ट्री का एक बहुत बड़ा प्लेयर है और यहाँ पर इनका वायरिंग हार्नेस बिजनेस में काफ़ी बड़ा नाम है।
तो हाल ही में ये कंपनी पेरेंट कंपनी से अलग हुई है और ये कंपनी अलग से लिस्ट हुई है। तो स्टॉक का प्राइस ये अभी सेवेंटी रुपीज़ के ऊपर ट्रेड कर रहा है, लेकिन आगे चलकर हमें एक अच्छी वैल्यू अनलॉकिंग ये स्टॉक में देखने मिल सकती है और ये स्टॉक आपको Short term में सौ रुपये का टारगेट भी दिखा सकता है। तो मदरसन सुमी वायरिंग को आप ज़रूर अपनी वॉच लिस्ट में रखिए। हमारी लिस्ट में अगला स्टॉक है आईटीसी लिमिटेड। तो आईटीसी ये इंडियाज़ लार्जेस्ट टोबैको कंपनी है जो सिगरेट की मैन्युफैक्चरिंग करती है और इसके अलावा ये एफएमसीजी एंड अदर बिजनेसेस में भी काम करती है। तो पिछले एक दो महीनों में आईटीसी ने जितनी स्ट्रेंथ दिखाई है उतनी स्ट्रेंथ आईटीसी ने पिछले चार पाँच सालों में भी नहीं दिखाई थी। पहले दोस्तों आईटीसी का ज़माना हुआ करता था जब आईटीसी ये निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स को मूव करने की क्षमता रखता था। तो मार्च का महीना ये आईटीसी का रहा है और टेक्निकल चार्ट्स की माने तो हमारा पिछला जो टारगेट था टू सिक्सटी फाइव रुपीज़ का वो यहाँ पर इजीली अचीव हो चुका है। और सबसे ज़रूरी बात, आईटीसी ने टू सिक्सटी फोर रुपीज़ का जो रेजिस्टेंस था ये फुल स्ट्रेंथ के साथ ब्रेक कर दिया है और यहाँ पर नया रैली के लिए दरवाज़ा ये खोल दिया है। तो आईटीसी का जो नेक्स्ट लेग ऑफ रैली है ये ओपन अप हो चुका है और यहाँ पर से आईटीसी धीरे-धीरे करके टू एटी फाइव रुपीज़ के लेवल्स भी दिखा सकता है। लेकिन दोस्तों जैसा मैंने आपको पिछली बार कहा था कि आईटीसी से हमें ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए, आईटीसी ये स्लोली एंड स्टेडीली जाएगा, लेकिन इसका अभी मूड कुछ अलग ही लग रहा है और यहाँ पर क्वार्टर फोर रिजल्ट्स के ऊपर आपको ध्यान रखना है क्योंकि यहाँ पर कुछ धमाका हो सकता है, क्योंकि ये स्टॉक इतना स्ट्रेंथ पहले कभी नहीं दिखा रहा था जितना यहाँ पर अभी आईटीसी काफ़ी स्ट्रांग लग रहा है। तो आईटीसी को आप ज़रूर अपनी वॉच लिस्ट में रखिए, यहाँ पर ज़रूर कुछ बड़ा होने वाला है। हमारी लिस्ट में अगला स्टॉक है मनाली पेट्रोकेमिकल्स लिमिटेड। तो ये company one of the leading manufacturer है इनटू द पेट्रोकेमिकल्स और ये एक चेन्नई बेस्ड कंपनी है। तो यहाँ पर ये कंपनी जो है मनाली पेट्रोकेमिकल्स, ये प्रोपिलीन ग्लाइकॉल एंड पॉलीऑल्स की मैन्युफैक्चरिंग करती है। और यहाँ पर प्रमोटर होल्डिंग की बात करें तो कंपनी में 44.8% की प्रमोटर होल्डिंग है जो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है इतनी छोटी कंपनी के लिए। और ये स्टॉक ऑलमोस्ट एक डेट फ्री स्टॉक है एंड इनके पास 789 करोड़ रुपीस का सरप्लस मनी है into the reserves and surplus. So दोस्तों यहाँ पर दिसंबर क्वार्टर में इनका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो है ये 28% से जंप कर चुका है till the levels of 110 crore rupees, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है। जो भी पेट्रोकेमिकल से रिलेटेड बिजनेसेस है ये काफ़ी अच्छा कर रहे हैं ड्यूरिंग द लास्ट वन, वन और टू मंथ्स और यहाँ पर आगे चलकर भी इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स में हमें ये डेवलपमेंट्स देखने मिल सकती है। मनाली पेट्रोकेमिकल्स में टेक्निकल चार्ट्स की बात करें तो वन ट्वेंटी सेवन रुपीज़ पर एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल दिखा रहा है, जो मुझे लगता है कि आने वाले एक दो सेशन में ये स्टॉक इसे ब्रेक कर देगा, क्योंकि मोमेंटम ही इतना स्ट्रॉन्ग है और मार्केट अगर सपोर्ट करता है तो स्टॉक हमें आगे चलकर Short term में वन थर्टी फाइव रुपीज़ से लेकर वन फोर्टी रुपीज़ के लेवल्स भी दिखा सकता है। सो मनाली पेट्रोकेमिकल्स को आप ज़रूर अपनी वॉच लिस्ट में रखिए, ये एक बहुत बढ़िया कंपनी है। अगर आप लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो भी ये एक बहुत ही बढ़िया पिक हो सकता है।
दोस्तों, इन stocks के अलावा आप ये चार पांच कंपनीज को भी देख सकते हो Short term के लिए। कंपनीज के नाम है bank of Baroda, Bajaj consumer, Adani power, RCF and Tata power limited. तो ये चार पांच कंपनीज भी Short term में अच्छा कर सकती है। वीडियो आखिर तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो यार ज़रूर लाइक कीजिए और मुझे इंस्टाग्राम पर भी ज़रूर फॉलो कीजिए। अगर वीडियो में दिखाया गया कोई भी स्टॉक अगर आप होल्ड करते हो तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हो और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हो।